नमस्कार, मैं हूं निवेदिता। भारत की ताकत देख जैसे जैसे दुश्मन देश सकपका से रहे हैं और फिर अपनी भी ताकत बढ़ाने में लग गए हैं, तो अब भारत मानो दोगुनी तेजी से खुद को दुश्मनों का मुकाबला करने के लिए तैयार कर रहा है। नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में वैसे भी अब कोई देश ऐसा नहीं है जो भारत को हल्के में ले पाए। अब विदेश में भी भारत को ठीक वैसा ही सम्मान प्राप्त होता है जैसा कि अन्य देश भारत आकर उम्मीद करते हैं। अब भारत ने जब पिछले 5 साल में ही इस तरह के बदलाव देख लिए हैं, तो इसी बीच भारत ने एक और नई चीज का प्रयोग किया है जो कि भारत के लिहाज से एक बहुत बड़ी बात है। भारत ने पहली बार किसी मिसाइल की सक्षमता रात में test की है। अग्नि-2 मिसाइल की क्षमता को भारत ने रात में लॉन्च किया, जो कि भारत में सबसे पहली बार हुआ है। शनिवार को भारत ने 2000 किलोमीटर तक की रेंज में दुश्मन को मार गिराने में सक्षम अग्नि-2 बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया। ये वही अग्नि-2 मिसाइल है जिसका परीक्षण पिछले साल ही किया गया था, लेकिन शनिवार को पहली बार इसे रात में लॉन्च किया गया। स्ट्रैटेजिक फोर्सेस कमान ने ये परीक्षण ओडिशा के APJ Abdul Kalam द्वीप पर किया। न्यूक्लियर हथियारों को ले जाने में सक्षम इस मिसाइल की रेंज को जरूरत के अनुसार 3000 किलोमीटर तक बढ़ाया जा सकता है, जिस लिहाज से भारतीय रक्षा बेड़े में शामिल मिसाइलों में से एक ऐसी मिसाइल ये बन गई है जिसके जरिए भारत को और सुरक्षित बनाने के नए आयाम भारतीय रक्षा विभाग को हासिल हुए हैं। अग्नि-2 मिसाइल की मारक क्षमता को हम ऐसे समझ सकते हैं कि ये चीन के पश्चिमी, मध्य और दक्षिणी हिस्सों को अपने कब्जे में आसानी से ले सकती है। सूत्रों के मुताबिक मिसाइल में 2000 किलोमीटर तक मार करने की क्षमता है। DRDO सूत्रों का कहना है कि लॉन्च के दौरान मिसाइल पर पूरी नजर बनाकर रखी गई। एक अनुमान के मुताबिक 20 मीटर लंबी दो स्तर की बैलिस्टिक मिसाइल का प्रक्षेपण वजन 17 टन है और 2000 किलोमीटर तक 1000 किलोग्राम का पेलोड लेकर जा सकती है। माना जा रहा है कि इस मिसाइल को आधुनिक सटीक नौवहन प्रणाली से सजाया गया है। आपको बता दें कि इस मिसाइल को एडवांस सिस्टम लेबोरेटरी ने DRDO की प्रयोगशालाओं के साथ मिलकर विकसित किया है और इसको सतह से सतह पर मार करने में सक्षम बनाया गया है। अग्नि-2 मिसाइल की लंबाई 20 मीटर है और ये 2 stages में अपने लक्ष्य को हासिल करती है। इसे solid fuel की जरूरत होती है। तो अब तो दुश्मन देशों को भारत से और ज्यादा चौकन्ना हो जाने की जरूरत है और रात में तो भारत को छेड़ने के लिए दुश्मन देश सोचे भी नहीं, क्योंकि अग्नि-2 मिसाइल काफी खतरनाक है, जो एक बार अगर दुश्मन देश पर चल गई तो फिर दुश्मन देश का हाल क्या होगा वो सिर्फ बताने से काम चलेगा भी नहीं। तो ये थी भारतीय रक्षा क्षेत्र में पहले से शामिल मिसाइल अग्नि-2, जो दुश्मन के दांत रात में खट्टे करने से भी अब परहेज नहीं करेगी।